अस्सलाम friends, welcome back to top smarties drama serial Ishq Murshid. बहुत से लोगों को लगने लगा है कि ishq murshid बोरिंग चल रहा है, जबकि ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं। इसमें ट्विस्ट तो नहीं आया, लेकिन बहुत जाल आने वाला है, क्योंकि ये drama हो रहा है सुपर से भी ऊपर। अभी तो story खुलकर सामने आने वाली है। अभी तक तो सिर्फ हमने इतना ही देखा कि शामिर ने शिबरा के घर में और फिर दिल में जगह बनाई। वो अपनी मंजिल के बहुत करीब जाता ही जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ महरीन को भी तो मालूम पड़ चुका है कि ये शामिर ही फजल बख्श है, क्योंकि शिबरा से वो जो अजनबी बनकर मिली और फिर उससे इम्प्रेस होने का drama किया कि आप जो दाऊद साहिब के सामने हिम्मत करते हुए इतना अच्छा बोली, मैं आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। ऐसे ही वो शिबरा की दोस्त बन जाती है। फराज से उसके घर का एड्रेस भी मालूम किया और वहाँ भी चली गई। दिन ब दिन उनकी दोस्ती गहरी होती जाएगी, इतनी गहरी कि शिबरा उसे सुकैना की शादी में भी इनवाइट करेगी। अब यहाँ पर फजल बख्श भी होगा और शिबरा भी, महरीन भी। महरीन शिबरा से पूछती है, अच्छा उस दिन आप शॉपिंग करने गई थी, आपके साथ वो कौन था, आपका हस्बैंड है क्या? तो यहाँ पर शिबरा हंसते हुए बताने लगी, नहीं वो फजल बख्श है, हमारे घर में ही रहता है। तो यहाँ पर महरीन को मालूम पड़ा, अच्छा उसका नाम फजल बख्श है। तो दूसरी तरफ हमने ये भी देखा कि महरीन ने दाऊद साहिब को सब कुछ बता दिया कि सुलेमान साहिब की बेटी के साथ शिबरा के साथ इसका अफेयर चल रहा है, जिसकी वजह से वो गरीब बनने का नाटक करता है और उनके घर में रहता है। अब तो महरीन ये सब कुछ कहकर बताकर चली गई, लेकिन दाऊद साहिब बहुत परेशान हो गए। उनके सामने माजी आ गया कि जब उनकी बीवी जुबैदा सुलेमान साहिब में इंटरेस्ट लिया करती थी, उनसे काफ़ी इंस्पायर थी, क्योंकि वो भी सच्ची थी, ईमानदार थी और उसे भी ईमानदार लोग ही पसंद थे, जैसे कि सुलेमान साहिब। ऐसे वो दोनों घंटों बैठकर बातें किया करते थे, जो कि दाऊद साहिब को बहुत ही खटका करता था। इसी दौरान शिबरा और शामिर भी बहुत छोटे थे। सुलेमान साहिब शिबरा को भी यहाँ ले आया करते थे, जो शामिर के साथ खेला करती थी। तब वो बच्चे काफ़ी छोटे थे कि उन्हें अपना बचपन इतना याद नहीं, लेकिन जैसे ही जुबैदा साहिबा का इंतकाल हुआ तो शामिर के वालिद ने उसे बाहर भेज दिया और ऐसे ही सुलेमान साहिब को भी नौकरी से निकाल दिया और फिर शिबरा और शामिर अलग हो गए। उनका बचपन अलग ही गुजरा, उन्हें अपना बचपन याद ही नहीं, लेकिन दाऊद साहिब को सब याद है। तभी तो वो सोचते सोचते काम से जाते हैं कि जिनकी दोस्ती को बचपन में ही ख़त्म करवा दिया था, वो बड़ी होकर इश्क में बदल गई। अब तो दाऊद साहिब के लिए ये ज़्यादा डरने का मकाम है। वो समझते हैं कि शायद उन्हें अपना बचपन याद है, इसलिए तो शामिर शिबरा के साथ राब्ते में है। तो फ्रेंड्स, आने वाली एपिसोड्स तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, जहां पे दाऊद साहिब इनको फिर से अलग करना चाहेंगे। सुलेमान साहिब को भी बुलाकर उनकी काफ़ी इंसल्ट करने वाले हैं, जिसकी वजह से शामिर और शिबरा की राहें जुदा हो जाएंगी, क्योंकि शिबरा नहीं जानती कि ये शामिर सिकंदर है, वो तो सिर्फ इसे फजल बख्श समझती है। सो फ्रेंड्स, आने वाली एक साथ तो इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है।
जिसमें बहुत ही बड़े बड़े से ट्विस्ट आने वाले हैं जो देखने में काफ़ी मज़ा आएगा। आपको इस एपिसोड का एक छोटा सा review अगर पसंद आया तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो बहुत आसानी से देख सकें। अल्लाह हाफिज़।